Subscribe कीजिए TechGuruMukesh चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मुकेश और आप देख रहे हैं TechGuruMukesh चैनल। अगर आपने रिसेंटली में अपना कंप्यूटर या लैपटॉप फॉर्मेट करवाया है और उसके अंदर आपने windows 10 को इंस्टॉल करवाया है, तो दोस्तों windows 10 के अंदर जो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस होते हैं, जैसे कि हमारे डेस्कटॉप पे जो एप्लीकेशंस शो होते हैं, जैसे कि this PC, network, recycle bin और कंट्रोल पैनल, ये एप्लीकेशंस अगर आपके डेस्कटॉप पे नहीं आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, क्योंकि इस video में मैं आपको बताऊंगा ये complete process कि ये सारे एप्लीकेशंस को अपने डेस्कटॉप पर कैसे लेकर आ सकते हैं। तो दोस्तों video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इस video को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, साथ में दिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ windows 10 के डेस्कटॉप के स्क्रीन पे।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे कंप्यूटर में जैसे कि ये जो windows 10 के डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस हैं वो सारे यहाँ पे शो हो रहे हैं, जैसे कि मेरा ये कंप्यूटर का नेम, और इसके बाद आप यहाँ देखेंगे तो ये है this PC, network, recycle bin और कंट्रोल पैनल। तो दोस्तों ये जो पांचों ऐप हैं ये सारे windows 10 के डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस हैं जो कि हमारे डेस्कटॉप पे शो होते हैं। ये सारे एप्लीकेशन या फिर इनमें से जो भी आपको एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट है इसको डेस्कटॉप पे लाने के लिए हम सबसे पहले जाएंगे यहाँ पे विंडोज़ या फिर स्टार्ट मेन्यू में, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से नीचे से सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे हमारा सेटिंग्स का, इसके ऊपर हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपका जो windows 10 का सेटिंग्स का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे ओपन हो जाता है। इसके बाद हमें जाना है यहाँ पे पर्सनलाइजेशन पे। पर्सनलाइजेशन के ऊपर हमें यहाँ पे क्लिक कर देनी है। पर्सनलाइजेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लेफ़्ट साइड में आपको सारे ऑप्शन दिखाई दे जाएंगे। आपको यहाँ से आना है आपके यहाँ पे थीम्स में, तो थीम्स के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देनी है। थीम्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में आ जाना है डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देनी है। जैसे आप डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे लेफ्ट साइड पे डेस्कटॉप आइकन का एक छोटा सा टैब ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपकी जो इस डेस्कटॉप के आइकन्स के जो यहाँ पे मार्क लगे हुए हैं ये सारे अनटिक होंगे। इस तरह से आपको यहाँ से अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो भी एप्लीकेशन आपको रिक्वायर्ड है, जैसे कि ये कंप्यूटर आपको रिक्वायर्ड है जो कि दिस पीसी दिखा रहा था, जैसे कि ये आइकन वाला, तो अगर आपको इसकी रिक्वायरमेंट है तो आप यहाँ पे इसको टिक कर देंगे। अगर आपको कंट्रोल पैनल की रिक्वायरमेंट है तो आप कंट्रोल पैनल पे टिक कर देंगे, या फिर इनमें से सभी की रिक्वायरमेंट है तो आप सभी के ऊपर इस तरह से टिक कर देंगे।
और टिक करने के बाद आपको यहाँ से अप्लाई कर देनी है और अप्लाई करके आपको यहाँ से ओके कर देना है। मैं इस विंडो को क्लोज कर देता हूँ। जैसे आप ओके कर देते हैं तो आपके सामने जो भी आइकन्स आपने सेलेक्ट किए हैं वो सारे आइकन्स इस तरह से शो होने लग जाएंगे। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा प्रोसेस windows 10 का, जो बाय डिफ़ॉल्ट डेस्कटॉप ऐप्स हैं वो आपके नहीं आ रहे हैं तो उनको लाने का। उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिए और कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब कुछ समझ गए होंगे और अगर आपको हमारी ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अब तक आपने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कीजिए, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए। और अगर आप हमारा ये video Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आज के video में बस इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे इसी तरह की एक और इंटरेस्टिंग video में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।